हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आओरे ट्यूब चैनल स्वागत है आप सभी का दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस पौधे के बारे में वीडियो में जो पौधा आपको दिखाई दे रहा है या रोज एपपल का पौधा है कुछ ऽोग इसे सफेद जामून के नाम से भी जानते हैं हाला कि इस पौधे में भी फल नहीं आये हुए लेकिन इसका जो फल होता है वो जो जामून होता है ब्लाक वाला उससे अपोजिट बिल्कुल सफेद जामून होता है आएए देखते हैं इस पौदे के कुछ खास गुड़ों को सपेद जावन बिटामिन से भरफूर होता है इम्यून्टी के लिए बिटामिन सी जो है काफी अच्छा होता है इसके सेवन से इम्यून्टी पावर बढ़ती है इसके अलवा दोस्तों रोज एपल में फाइबर की अधिक्ता होती है फाइबर की अधिक्ता काड़ इसके सेवन से पेट की समस्या से छुटकारा मिलता है इतना ही नहीं फाइवेर यूक्त होने के वज़य से बलड सुगर भी कंट्रोल करता है वजन को कंट्रोल करने में यह काफी अच्छा माना जाता है रोज एप्पल में विटामिन A भी पया जाता है आंखों की रोशनी के लिए विटामिन A काफी फायदे मन दोता है इसलिए अगर आप प्रतिदीन रोज एप्पल के सेवन कर सकते हैं तो आँखों के समस्या से आप निजात पा सकते हैं दोस्तों गर्मियों के दिनों में सरीर को अधिक पानी क्या सकता होती है सफेद पल के सेवें से आपके सरीर में होने वाली पानी की कमी होती है दूर करता है इसके साथ ही आपकी स्कीन को भी काफी अच्छा रखता है इसके आलावा दोस्तों यह हड्डियों और दातों के लिए भी काफी ज़्यादा फायदे मन्द है इसमें भरपूर रूप से कैलिसीम और पोटेसिम जैसे तत्व पया जाते हैं दातों और हड्डियों को मजबूत रखने में हमारी मदद करते हैं इसके साथ यह सरीर में तरल, हाइड्रो और इलोक्रोलाइट को संतुरंद करने का भी कारे करता है इसके फल को इम्यून्टी बूश्टर के फल के रुप में भी जाना जाता है इसके सेवन से मौसमी इंफेक्शन से भी बजा जा सकता है इसके साथ यह कच्चे रोजय पल को खाने से कैंसर जैसी समस्या में भी काफी ज़्यादा फायदा होता है तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी नहीं जानकारी दी है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सस्क्राइब करें और वीडियो को सेयर करें थैंक यू फार वाचिंग वीडियो थैंक यू वेरी मच करें अच्छा लाचिंग यू वीडियो दो अच्छा लग़ाँ करें यू नहीं है